हेलो एब्रीवन स्वागत है आप लोगों का मेरे यूटूब चैनल LWD जॉप में रेजिडेंचल स्कूल से टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए वेकेंसी आई है नए राज्य से नोटिस जारी हुआ है अलग-अलग पोस्ट है सेलरी जो है यहाँ पर 29,835 से लेकर 52,533 है साथ में रेजिडेंस और मील्स पी जो है प्रॉवाइड होगा लास्ट डेट आविदन करने की 20 सितंबर है तो चलिए देख लेते हैं एप्लिकेशन फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है ओफिशल वेबसाइट पर चलेंगे सैनिक स्कूल कोरू कोंडा से वेकेंसी है तो सैनिक स्कूल ना तो केंदर सरकार के अंतरगत आता है ना ही राजे सरकार के अंतरगत आता है इसमें वेकेंसी के लिए जैसे ही आप निचे आएंगे news and updates में आप लोगों को application form अलग से download करने को मिलेगा और advertisement अलग से आपको download करनी है यह application form है जिसे आप लोगों को fill करना है offline mode में भेजना है पूरा address लिख कर अपने जितने भी passing certificate है उनकी photocopy इस application form के साथ में अटेस्ट करनी है और फिर आप लोगों को by post भेजना है speed post रिया register post तो सबसे पहले देखें counselor की एक vacancy है इसमें BA नहीं मांग रहे हैं अगर आपने graduation किया हुआ है psychology में तो भी आप आविदन कर सकते हैं जिरोंने post graduation किया है psychology में वो भी आविदन कर सकते हैं child development अगर आपने post graduation में किया है या आपने diploma career guidance and counseling में किया है तो भी आप यहां पर apply कर पाएंगे salary जो है 52,533 है undeserved category के लिए 21 से 35 वर्स इसमें उम्बर रखी गई है rent free accommodation और food ठीक है provided होगा during session में PTI कम matron female की एक vacancy है इसके लिए कह रहे है कि बैसलर डिग्री आपकी physical education में होनी चाहिए और D.P.Ed ठीक है counselor की जो vacancy है तो इसमें desirable में रखा है B.Ed या M.Ed अगर नहीं भी किया है तो भी आप आविदन कर सकते हैं यह qualification जो होती है वो जरूरी होती है essential qualification craft and workshop instructor की एक vacancy है इसमें 10th pass मांगा गया है दो साल का आपके पास trade certificate होना चाहिए industrial training institution का English medium में आप लोगों को पढ़ाना आना चाहिए 34,164 इसमें salary है unreserved category के लिए तो कोई भी आविदन कर सकता है U.R. में तो उसके बाद horse riding की vacancy है band master की vacancy है TGT mathematics की एक vacancy है qualification graduation 50% marks के साथ में B.Ed आपके पास होना चाहिए और pass in the teacher eligibility test paper 2 तो इन्होंने जो है salary इसमें TGT के teachers के लिए 52,533 रखी है 21 से 35 वर्स तक के candidate आविदन कर सकते हैं इसमें भी जो है rent free accommodation रहेगा food provide होगा और इसमें जो seat है unreserved category के लिए है या कोई भी आविदन कर सकता है unreserved category में तो आपको बता दिया है medical officer के एक vacancy है MBVS वाले इसमें 74,000 से अधिक salary है nursing sister female के लिए जो एक vacancy है तो 12 के साथ में आपके पास diploma nursing में होना चाहिए या फिर BSC nursing में हो 21 से 50 वर्स उम्र है 29,835 इसमें salary है ठीक है तो जितनी vacancy बताई है सभी unreserved category के अंतगत तो इसमें कोई भी आविदन कर सकते हैं आयू सीमा में चूट जो है central government rules के according रहेगी जैसे अगर OBC candidate आविदन करते हैं तो 3 साल की रहती है SCST करते हैं तो 5 साल की रहती है ठीक है PWD करते हैं तो 10 साल की अब कैसे apply करना है eligible and interested candidate में apply with complete application format available यह official website है इस पर आप लोगों को पूरा application form मिल जाएगा इसी आप लोगों को download करना है print करना है और पूरा fill कर लेना है envelope के उपर यह address रहेगा the principal sanic school कोरुगोंडा post office sanic school कोरुगोंडा district विजय नगरम आंदरप्रदेस तो आंदरप्रदेस की vacancy है इससे पहले जो video बनाया गया था वो अलग राज्य की vacancy थी pin code 535214 ठीक है यह पूरा address आपको लिखना है application form के साथ में अपनी सभी mark sheet की photocopy लगा देनी है बिना experience के भी आप लोग apply कर सकते हैं अगर है experience certificate तो वो भी लगा दें 500 रुपीज का demand draft जो है unreserved category के लिए और SCST को 250 रुपे का demand draft बनाना है principal sanic school कोरुगोंडा के नाम से state bank of india sanic school कोरुगोंडा ब्रांच के लिए ठीक है तो अभी जो है आप लोग demand draft बना लेंगे और उसके साथ जो है जो receipt होगी application form के साथ में ही अटेस्ट आपको करनी है 21 दिन तक जो है आप लोग apply कर सकते हैं तो आप लोगों को application format पूरा notification के लिए official website पर आना है थोड़ा नीची आएंगे news and update में आप लोगों को मिल जाएगा चीक है link के लिए video के नीचे description box को check करें thank you